दोस्तों, आप सब लोगों को पता ही होगा कि भारत के तरफ से बीते कुछ सालों में इंडिजीनियस हथियारों को लेकर काफी अधिक प्रमुखता दिखाया गया है और इस कारण बीते कुछ सालों से भारत में काफी ज्यादा इंडिजीनियस हथियारों का भी मैन्युफैक्चरिंग हो रहा है, जिसमें कई सारे गवर्नमेंट ओन फैक्ट्रियों की तरफ से जहां पे भूमिका निभाया जा रहा है तो वहीं पे कई सारे प्राइवेट ओन कंपनीज भी है जो कि अब भारत में हथियारों के मैन्युफैक्चरिंग में काम कर रहा है। और दोस्तों, ऐसे ही कंपनियों में नाम जाता है भारत डायनामिक लिमिटेड का। आप लोगों के जानकारी के लिए बता दूं कि ये असल में हैदराबाद स्थित एक पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग कंपनी है, मतलब गवर्नमेंट ओन कंपनी है जो कि भारत में एमुनिशंस का मैन्युफैक्चरिंग का काम करता है। और भारत डायनामिक लिमिटेड के तरफ से अब एक और बड़ा और महत्वपूर्ण काम को शुरू किया गया है। और दोस्तों, ये काम केवल मात्र भारत को आत्मनिर्भर ही नहीं बनाएगा, बल्कि साथ ही साथ इंडियन एयरफोर्स को भी काफी ताकतवर बनाएगा। बेसिकली दोस्तों, मैं यहाँ पे जिस काम का जिक्र कर रहा हूँ वो असल में Astra mark one air to air मिसाइलों के Production है। रिपोर्ट में दावा किया जा रहा है कि भारत डायनामिक लिमिटेड के तरफ से भारत के तरफ से स्वदेशी तरीके से बनाया हुआ Astra mark one air to air मिसाइलों के Limited series Production शुरू कर दिया गया है। अब दोस्तों, यहाँ पे ये जो अस्त्र मार्क वन मिसाइल है, ये असल में Defence Research and Development Organisation के तरफ से डेवलप किया हुआ भारत का पहला beyond visual range air to air missile है, जिसका Production अब भारत डायनामिक लिमिटेड के तरफ से किया जाएगा। और आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि इसके इस्तेमाल को लेकर भी अनुमति मिल चुका है और फिलहाल इंडियन एयरफोर्स के तरफ से और इंडियन नेवी के तरफ से इन मिसाइलों को खरीदने को लेकर एक ऑर्डर भी प्लेस किया जा चुका है। और आपके जानकारी के लिए बता दूं कि पिछले साल ही भारत डायनामिक लिमिटेड को करीबन 2971 करोड़ रुपए के अस्त्र मार्क वन मिसाइलों को लेकर कॉन्ट्रैक्ट मिला था, जिसे कि आने वाले छह सालों के अंदर पूरा भी किया जाना है। और दोस्तों, Defence Research and Development Organisation जो कि ये अस्त्र मार्क वन मिसाइलों का डेवलपमेंट किया है, वो ऑलरेडी भारत डायनामिक लिमिटेड को अस्त्र मिसाइलों के ट्रांसफर ऑफ टेक्नोलॉजी कर चुका है, ताकि इन मिसाइलों के Production संपूर्ण रूप से भारत डायनामिक लिमिटेड शुरू कर सके। और रिपोर्ट में यह भी दावा किया जा रहा है कि भारत डायनामिक लिमिटेड ऑलरेडी मिसाइलों के Production शुरू कर चुका है और फिलहाल भारत डायनामिक लिमिटेड 100 मिसाइल पर ईयर के दर पे इन मिसाइलों का डिलीवरी करेगा और वहीं पे साल 2027 तक सभी के सभी 500 मिसाइलों का डिलीवरी भारत डायनामिक लिमिटेड के तरफ से किए जाने का भी इरादा बनाया जा रहा है। और रिपोर्ट के मुताबिक ये भी दावा किया जा रहा है कि करीबन 500 ऐसे मिसाइलों के Production को लेकर अब तक भारत डायनामिक लिमिटेड को अनुमति मिला है। अब दोस्तों, अस्त्र मार्क वन मिसाइलों के साथ साथ अस्त्र मार्क टू मिसाइलों के भी ट्रांसफर ऑफ टेक्नोलॉजी को लेकर Defence Research and Development Organisation के साथ भारत डायनामिक लिमिटेड चर्चा में है। और दोस्तों, बताया यह भी जा रहा है कि अस्त्र मार्क टू मिसाइलों के एक बार डेवलपमेंट ट्रायल समाप्त होने के बाद भारत डायनामिक लिमिटेड शायद इन मिसाइलों के भी ट्रांसफर ऑफ टेक्नोलॉजी लेके Production शुरू करे। फिलहाल Defence Research and Development Organisation के तरफ से Astra mark two beyond visual range air to air missile जो कि 160 किलोमीटर रेंज वाला मिसाइल है, उसके टेस्टिंग किया जा रहा है और डीआरडीओ इन मिसाइलों के भी डेवलपमेंट ट्रायल साल 2024 के अंत से पहले समाप्त करना चाहता है। हालांकि दोस्तों, भारत डायनामिक लिमिटेड ये भी एक्सपेक्ट कर रहा है कि साल 2024 में कंपनी को और अतिरिक्त अस्त्र मार्क वन मिसाइलों के Production को लेके ऑर्डर मिले, क्योंकि साल 2024 से ही तेजस मार्क वन ए एयरक्राफ्टों का भी डिलीवरी शुरू होना है। और दोस्तों तेजस मार्क वन ए जैसे एयरक्राफ्टों में भी अस्त्र मार्क वन मिसाइलों को इस्तेमाल किया जाना है, जिसका मतलब ये है कि इन एयरक्राफ्टों के लिए भी अतिरिक्त मिसाइलों को खरीदा जाएगा। और आप लोगों के जानकारी के लिए बता दूं कि फिलहाल तेजस मार्क वन ए एयरक्राफ्टों के Production शुरू हो चुका है और साल 2024 के फरवरी महीने से इन एयरक्राफ्टों का डिलीवरी शुरू होगा, जिसके बाद सालाना 16 के दर पे जहां पे इन एयरक्राफ्टों का डिलीवरी होगा तो वहीं पे आशा किया जा रहा है कि साल 2025 या 26 से शुरुआती समय से और अधिक दर पे मतलब करीब करीब 24 एयरक्राफ्ट पर ईयर के दर पे डिलीवरी शुरू किया जाए। और Indian Air Force तो और अतिरिक्त मतलब करीबन और 97 ऐसे एयरक्राफ्टों को खरीदना चाहता है, जिसका मतलब ये भी है कि और एयरक्राफ्टों के लिए और अधिक मिसाइलों को भी खरीदा जाएगा। दोस्तों अस्त्र मिसाइलों का डेवलपमेंट भारत के लिए एक बहुत बड़ा अचीवमेंट है, क्योंकि इससे पहले भारत की तरफ से हर तरीके के air-to-air missile, चाहे वो शॉर्ट रेंज का हो या लॉन्ग रेंज का मिसाइल हो, अन्य देशों से खरीदा जाता था और भारत इन मिसाइलों को लेकर सौ प्रतिशत अन्य देशों के ऊपर निर्भर था। लेकिन अस्त्र मार्क वन के द्वारा जहां पे इस ट्रेडिशन को तोड़ा गया तो वहीं पे अस्त्र मार्क वन के बेस पे अब भारत के लिए कई तरीके के अलग अलग मिसाइलों को बनाया जा रहा है, जिनमें Astra mark two, Astra mark three जैसे मिसाइल तो है ही, साथ में astra missile के I R version मतलब इंफ्रारेड गाइडेड वर्जन भी शामिल है। और रिपोर्ट के मुताबिक एक शॉर्ट रेंज के मिसाइल के रूप में एन जी सी सी एम मतलब नेक्स्ट जनरेशन क्लोज कॉम्बैट मिसाइलों को भी डेवलप किया जा रहा है। और इन सभी तरीके के मिसाइलों के डेवलपमेंट के बाद भारत लगभग लगभग सौ प्रतिशत air-to-air missile के मामले में आत्मनिर्भर हो जाएगा। दोस्तों यहाँ पे जो Astra mark one beyond visual range air-to-air missile है, ये करीबन 100 से 110 किलोमीटर दूर तक टारगेटों को निशाना बनाने में सक्षम है। तो वहीं पे अस्त्र मार्क टू मिसाइलों को जो डेवलप किया जा रहा है वो असल में 160 किलोमीटर दूर तक टारगेटों को निशाना बना सकेगा और अस्त्र मार्क थ्री असल में 300 से 350 किलोमीटर दूर तक टारगेटों को निशाना बना सकेगा, जबकि इसके इंफ्रारेड गाइडेड वर्जन मिसाइल करीब करीब 80 किलोमीटर दूर तक टारगेटों को निशाना बनाने में सक्षम होगा। और ये मिसाइल एक तरीके से आर सेवेंटी थ्री जैसे मिसाइलों को जहां पे रिप्लेस करेगा तो वहीं पे आने वाले समय में Indian Air Force के बेड़े में मीटियोर आइडर बी जैसे मिसाइलों का भी जगह लेगा। अब दोस्तों एक तरफ जहां पे भारत डायनामिक लिमिटेड के अस्त्र मार्क वन मिसाइलों के Production को लेकर बात हो रहा है, तो वहीं पे आप लोगों को यह भी बता दूं कि भारत डायनामिक लिमिटेड और एक मिसाइल के ऑर्डर को लेके भी एक्सपेक्टेशन कर रहा है। और दोस्तों ये ऑर्डर इंडियन आर्मी की तरफ से दिया जा सकता है। और यहाँ पे मैं जिस मिसाइल का बात कर रहा हूँ वो असल में लेजर बीम राइडिंग मिसाइल है। और दोस्तों रिपोर्ट में दावा किया जा रहा है कि भारत डायनामिक लिमिटेड की तरफ से हाल ही में ये दावा किया गया है कि जल्द ही कंपनी को लेजर बीम राइडिंग मिसाइल मतलब एल बी आर एम को लेके इंडियन आर्मी के एयर डिफेंस से एक ऑर्डर मिल सकता है जो कि करीबन 254 करोड़ रुपए का होगा। और दोस्तों आप लोगों को बता दूं कि ये जो लेजर बीम राइडिंग मिसाइल है ये असल में भारत डायनामिक लिमिटेड और यूके के कंपनी थेल्स के बीच के एक ज्वाइंट वेंचर प्रोग्राम के अंतर्गत डेवलप किया गया है। और दोस्तों यहाँ पे आप लोगों की जानकारी के लिए बता दूं कि ये जो लेजर बीम राइडिंग मिसाइल या एल बी आर एम एम है, ये असल में एक तरीके के man portable air defence system है, जिसमें एक अलग तरीके की टेक्नोलॉजी इस्तेमाल किया गया है। करंट रिपोर्ट के मुताबिक इंडियन आर्मी के एयर डिफेंस यूनिट में जो man portable air defence system है, उसमें I R homing systems का इस्तेमाल किया जाता है, जबकि ये जो L V R M missile है, इसमें लेजर बीम राइडिंग सिस्टम्स का इस्तेमाल किया गया है। और दोस्तों, दावा किया जा रहा है कि ये जो इंफ्रारेड गाइडिंग होमिंग सिस्टम है, ये भारत के दुश्मन द्वारा, खास करके नॉर्दर्न बॉर्डर में जो कुछ दुश्मन देश है, उनके तरफ़ से काउंटर मेजर सिस्टम्स के द्वारा इनफेक्ट किया जा सकता है। लेकिन जो लेजर बीम राइडिंग टेक्नोलॉजी है, इसे जैम करना पॉसिबल नहीं है और ये इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर एनवायरनमेंट में भी काम करने में सक्षम है। दोस्तों, लेजर बीम राइडिंग मिसाइल या एलवीआरएम असल में एक शॉर्ट रेंज की एयर डिफेंस मिसाइल है, जिसे कि दुश्मन के एयरक्राफ्ट और हेलीकॉप्टरों को न्यूट्रलाइज करने के लिए डिज़ाइन किया गया है और इसमें लेजर बीम को इस्तेमाल किया गया है, जिसके द्वारा दुश्मन के टारगेट को ये ट्रैक करता रहता है। और दोस्तों, रिपोर्टों में यह भी दावा किया जा रहा है कि फ़िलहाल इंडियन आर्मी के बेड़े में जितने भी टाइप के अलग अलग मिसाइल है, खास करके मैन पोर्टेबल मिसाइल, उन सभी मिसाइलों से ये लेजर बीम राइडिंग मिसाइल जो है, ये अधिक एडवांस मिसाइल है और दुश्मन के खिलाफ अधिक इफ़ेक्टिव भी है। हालाँकि खाली इतना नहीं, बल्कि मिसाइलों को लेकर यह भी दावा किया जा रहा है कि ये अधिक कॉस्ट एफिशिएंट मिसाइल भी है मतलब कम से कम खर्चा में इन मिसाइलों का इस्तेमाल किया जा सकता है। और दोस्तों, भारत डायनामिक लिमिटेड असल में इन मिसाइलों के ऑर्डर को लेकर काफ़ी अधिक कॉन्फिडेंट है और कंपनी के अधिकारियों का कहना है कि जल्द ही इंडियन आर्मी के तरफ़ से खाली इन मिसाइलों को खरीदने को लेकर ऑर्डर ही नहीं दिया जाएगा, बल्कि ये जो मिसाइल है, ये इंडियन आर्मी के लगभग सभी तरीके के आवश्यकताओं को पूरा करने में सक्षम भी है। फ़िलहाल दोस्तों, लेजर बीम राइडिंग टेक्नोलॉजी को अगर देखा जाए तो काफ़ी हद तक ये शॉर्ट रेंज मिसाइलों में खास करके एंटी एयरक्राफ्ट और एंटी टैंक मिसाइलों में इस्तेमाल किया जाता है और कुछ देश ऐसे है जो कि लेजर बीम राइडिंग टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके अपने मिसाइलों को बनाया है, जिनमें कनाडा की तरफ़ से निर्माण किया हुआ air defence anti tank missile मतलब एडाट सिस्टम, थेल्स की तरफ़ से निर्माण किया हुआ स्टार ट्रैक मिसाइल, स्वीडन की तरफ़ से निर्माण किया हुआ आरबीएस सेवेंटी, ब्राज़ील के M S S one point two anti tank guided missile, Russia के नाइन के टू वन टू और नाइन एम वन वन नाइन जैसे एंटी टैंक मिसाइल और यूक्रेन के स्किफ और स्टॉन्च जैसे मिसाइल भी शामिल है। पर दोस्तों, यहाँ पे भारत डायनामिक लिमिटेड थेल्स जैसे कंपनी के साथ ज्वाइंट वेंचर में अगर मिसाइलों को बना रहा है तो ऑब्वियसली ये थेल्स के स्टार ट्रैक्स मिसाइलों के ही जैसा होगा। और आप लोगों के जानकारी के लिए बता दूँ कि जो स्टार ट्रैक्स मिसाइल है, ये चौदह किलोग्राम के एक हल्के मिसाइल है जो कि 300 मीटर से लेकर 7 किलोमीटर दूर तक टारगेट को निशाना बना सकता है। और यूनाइटेड किंगडम के तरफ़ से इस तरीके के मिसाइलों को बड़े मात्रा में रशिया यूक्रेन के लड़ाई के दरमियान यूक्रेन को सप्लाई किया जा चुका है और यूक्रेन इसका इस्तेमाल इफेक्टिवली रशियन एयरक्राफ्टों के खिलाफ भी कर चुका है। तो दोस्तों, आप लोगों को क्या लगता है कि भारत डायनामिक लिमिटेड ये जो मिसाइलों को लेकर काम कर रहा है, ये भारत को मिसाइलों के मामले में कितना आत्मनिर्भर कर सकेगा? कमेंट करके अपने राय अवश्य दीजिए। दोस्तों, आज के इस वीडियो को यहीं पे ही करते समाप्त। किसी और एक दिन किसी और एक वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।